त्रिस्तरीय पंचायत उपचुनाव के तहत राज्य के जिलों में जनपद पंचायत सदस्य के तीन, सरपंच के बासठ और पंच के बावन पदों के लिए आज मतदान किया गया। राजनांदगांव जिले में भी सरपंच के 10 और पंच के तीन पदों के लिए मतदान किया गया। उप जिला निर्वाचन अधिकारी खेमलाल वर्मा ने बताया कि जिले में सरपंच के 10 और पंच के अठावन पद खाली हुए थे, जिसमें से तिरपन पंच निर्विरोध निर्वाचित हो गए हैं। वहीं शेष पदों के लिए आज मतदान किया गया।
के निर्देश अनुसार त्रिस्तरीय पंचायतों के उप निर्वाचन जहां पे सरपंच और पंचों के पद रिक्त हुए हैं, उन जगहों पर आज मतदान की कार्रवाई की जा रही है। मैं बताना चाहूँगा कि राजनांदगांव जिले के अंतर्गत पंच के 10 पद, सॉरी, सरपंच के 10 पद रिक्त हुए थे और इसी प्रकार से अंठावन पद जो है वो पंचों के रिक्त हुए थे। अंठावन पंचों में से तिरपन पंच के हमको निर्विरोध नामांकन प्राप्त हुए हैं, इसलिए वो निर्विरोध निर्वाचित हो गए हैं। केवल तीन स्थान ऐसे हैं जहां पर पंचों के लिए आज मतदान हो रहा है और प्रत्येक पंचायत जहां पर ये पंच का निर्वाचन हो रहा है वहां दो-दो अभ्यर्थी हैं और दो ऐसे पंचायत के पंच पद रहे हैं जहां पे नामांकन प्राप्त नहीं होने के कारण वो अभी भी रिक्त हैं। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा कि सरपंच के दस पद, पद हेतु भी आज उपनिर्वाचन की कार्रवाई के तहत मतदान की प्रक्रिया चल रही है। लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक वोटिंग जो है अब तक एक बजे की स्थिति में हो चुकी है।
उप जिला निर्वाचन अधिकारी ने बताया कि चुनाव परिणाम की घोषणा 30 जून को होगी।